Anumula Revanth Reddy, जिन्हें लोकप्रिय रूप से revanthreddy के नाम से संबोधित किया जाता है, ने 7 दिसंबर 2023 को तेलंगाना के दूसरे मुख्यमंत्री के रूप में पदभार ग्रहण किया। 8 नवंबर उन्नीस सौ उनहत्तर को जन्मे वह वर्तमान में तेलंगाना विधानसभा में कोडंगल विधानसभा क्षेत्र के प्रतिनिधि के रूप में कार्य करते हैं और हैं भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी से संबद्ध। मुख्यमंत्री के रूप में अपनी भूमिका से पहले revanthreddy ने भारतीय संसद में मलकाजगिरी लोकसभा क्षेत्र के लिए संसद सदस्य का पद संभाला था। एक महत्वपूर्ण राजनीतिक घटनाक्रम में उन्होंने जुलाई 2021 में एन उत्तम कुमार रेड्डी के स्थान पर तेलंगाना प्रदेश कांग्रेस कमेटी का नेतृत्व करने की जिम्मेदारी संभाली। revanthreddy के नेतृत्व में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस 2023 के तेलंगाना विधानसभा चुनाव में मौजूदा भारत राष्ट्र समिति को हराकर विजयी हुई। उनकी राजनीतिक यात्रा को सार्वजनिक सेवा के प्रति उनकी प्रतिबद्धता और कांग्रेस पार्टी के भीतर रणनीतिक भूमिकाओं की एक श्रृंखला द्वारा चिह्नित किया गया है। revanthreddy का मुख्यमंत्री पद पर आसीन होना उनकी राजनीतिक कुशलता और मतदाताओं के व्यापक समर्थन का प्रमाण है। विधानसभा चुनाव में उनकी जीत ने तेलंगाना के लोगों द्वारा उनके नेतृत्व पर जताए गए भरोसे को रेखांकित किया। 8 नवंबर उन्नीस सौ उनहत्तर को जन्मे और पले बढ़े Anumula revanthreddy ने अपने निर्वाचन क्षेत्र और बड़े राज्य तेलंगाना के कल्याण और विकास में योगदान देने की दृष्टि से राजनीतिक क्षेत्र में प्रवेश किया। राजनीति में उनकी यात्रा को तब गति मिली जब उन्होंने भारत की संसद में मलकाजगिरी लोकसभा क्षेत्र का प्रतिनिधित्व किया और एक अनुभवी राजनीतिज्ञ के रूप में अपनी क्षमता का प्रदर्शन किया। जुलाई 2021 में घटनाओं के एक महत्वपूर्ण मोड़ में revanthreddy ने तेलंगाना प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष की भूमिका निभाई, जो पार्टी के भीतर काफी जिम्मेदारी का पद था। उनके नेतृत्व कौशल और जनता से जुड़ने की क्षमता ने 2023 में हुए विधानसभा चुनाव में कांग्रेस पार्टी को सफलता की ओर ले जाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। 2023 का तेलंगाना विधानसभा चुनाव राज्य के राजनीतिक परिदृश्य में एक महत्वपूर्ण मोड़ था और revanthreddy का नेतृत्व कांग्रेस पार्टी के लिए जीत हासिल करने में महत्वपूर्ण साबित हुआ। राज्य की प्रगति के लिए स्पष्ट दृष्टिकोण के साथ उनका रणनीतिक दृष्टिकोण मतदाताओं को पसंद आया, जिससे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पक्ष में निर्णायक जनादेश मिला। तेलंगाना के मुख्यमंत्री के रूप में revanthreddy अपने साथ समृद्ध राजनीतिक अनुभव और लोगों की विविध आवश्यकताओं को पूरा करने की प्रतिबद्धता लेकर आए हैं।
कोडंगल विधानसभा क्षेत्र का उनका प्रतिनिधित्व जमीनी स्तर के साथ एक मजबूत संबंध को दर्शाता है, जो स्थानीय समुदाय के कल्याण के प्रति उनके समर्पण पर जोर देता है। मुख्यमंत्री के रूप में Revanth Reddy का कार्यकाल आर्थिक विकास, सामाजिक विकास और तेलंगाना के नागरिकों की समग्र भलाई के उद्देश्य से की जाने वाली पहलों से चिह्नित होने की उम्मीद है। संसदीय राजनीति में उनकी पृष्ठभूमि, राज्यस्तरीय नेतृत्व भूमिकाओं में उनकी हालिया सफलताओं के साथ मिलकर उन्हें तेलंगाना के राजनीतिक और विकासात्मक परिदृश्य के भविष्य के प्रक्षेप पथ को आकार देने में एक प्रमुख व्यक्ति के रूप में स्थापित करती है। अंत में Anumula Revanth Reddy की मलकाजगिरी लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र से मुख्यमंत्री कार्यालय तक की यात्रा उनकी राजनीतिक कौशल और तेलंगाना के लोगों द्वारा उन पर जताए गए भरोसे का प्रमाण है। जैसे ही वह राज्य के सर्वोच्च पद की जिम्मेदारियां संभालते हैं, मतदाता उनके नेतृत्व में सकारात्मक बदलाव और प्रगतिशील शासन के दौर की उम्मीद करते हैं।